दोस्तों, आप सबको प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की। दोस्तों, आशा करता हूं कि आप परमेश्वर के वचन बाइबल में आगे बढ़ रहे होंगे। एक्चुअली दोस्तों, इसके पहले मैंने इसी टॉपिक पर विडियो बनाए हुए थे, तो शायद आप उस विडियो को पूरी तरह संतुष्ट नहीं हो पाए, उस विडियो से आप समझ नहीं पाए और आप लोग उल्टे सीधे कमेंट करने लगे कि एक मसीही यानी क्रिश्चियन pork कैसे खा सकता है, pork यानी सुअर का मांस तो अशुद्ध होता है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि इस विडियो से शायद आप कुछ समझ पाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप जानते होंगे कि सुअर एक अशुद्ध जानवर है जो गंदगी खाता है, गंदगी में रहता है और उसको वही चीज़ें अच्छी लगती हैं, इसलिए उसके अंदर बहुत सारे वायरस यानी जीवाणु पाए जाते हैं। ऐसे में मनुष्य यदि खाए तो बीमार भी पड़ सकता है। इसलिए परमेश्वर ने पुराने नियम में सुअर यानी pork खाने से मना किया था कि वे सुअर का मांस ना खाएं। अब सुअर खाने या ना खाने की बात नहीं है, बात यह है कि परमेश्वर की आज्ञा का ना मानना, और परमेश्वर की आज्ञा का ना मानना ही पाप होता है मेरे दोस्त। Because not knowing the knowledge of God is a sin. इसलिए सभी यहूदी भाई मानते थे कि सुअर का मांस खाना पाप है। देखिए, परमेश्वर ने इजरायलियों को कुछ विशेष कारणों से यह आदेश दिया था कि तुम्हें अन्य जातियों की तरह नहीं रहना है, जैसा कि उस समय कनानी लोग सुअर का मूर्ति बनाकर पूजा करते थे और उसका बलि करके मिल बांटकर खाया करते थे। इसलिए परमेश्वर नहीं चाहता था कि इजरायली उनके साथ सम्मिलित हों। इसलिए परमेश्वर ने व्यवस्था विवरण चौदह के आठ में कहा है, फिर सुअर जो चिरे खुर का तो होता है परंतु पागुर नहीं करता, इस कारण वह तुम्हारे लिए अशुद्ध है। तुम न तो इनका मांस खाना और न इनकी लोथ को छूना। अब दोस्तों चलिए चलते हैं बाइबल के नए नियम में। मरकुस सात का चौदह से तेईस हम पढ़ते हैं, ऐसी तो कोई वस्तु नहीं जो मनुष्य में बाहर से समाकर उसे अशुद्ध करे, परंतु जो वस्तुएं मनुष्य के भीतर से निकलती हैं वे ही उसे अशुद्ध करती हैं। अब यहाँ यीशु के कहने का अर्थ ये नहीं है कि अब कोई भी अशुद्ध जानवर को खा सकता है। यीशु तो खुद पुराने नियम अर्थात मूसा के नियम को फॉलो करता था और उस पर सबको चलना सिखाता था। लेकिन आपको यह नहीं भूलना चाहिए कि यीशु परमेश्वर है जिसने सब कुछ यानी पृथ्वी, आकाश, सूर्य, चंद्रमा, मनुष्य, पेड़ पौधे, जानवर यानी सब कुछ बनाया है। वो यदि चाह ले तो पत्थर पर भी फूल खिला सकता है, वो यदि चाह ले तो मुर्दों को भी जिंदा कर सकता है, वो यदि चाह ले तो इस पृथ्वी की तरह सैकड़ों पृथ्वी भी बना सकता है। वह कुछ भी कर सकता है। वैसे ही पुराने नियम में सारे इजरायलियों को खतना का नियम था, लेकिन नए नियम में पौलुस गलातियों पाँच के उनतीस में कहते हैं, मैं पौलुस तुमसे कहता हूँ कि यदि खतना कराओगे तो मसीह से तुम्हें कुछ लाभ न होगा। फिर गलातियों पाँच का तीन कहता है, फिर भी मैं हर एक खतना कराने वालों को जताए देता हूँ, उसे सारी व्यवस्था माननी पड़ेगी, अर्थात पुराने नियम की। वैसे ही पुराने नियम में चिन्ह मात्र के लिए पशुओं की बलि दिया जाता था, जैसा कि रोमियो चौदह का चौदह कहता है, मैं जानता हूँ और प्रभु यीशु से मुझे निश्चय हुआ है कि कोई भी वस्तु अपने आप से अशुद्ध नहीं, परंतु जो उसे अशुद्ध समझता है उसके लिए अशुद्ध है। फर्स्ट तीमुथियुस चार का तीन कहता है, झूठे कपटी मनुष्य भोजन की कुछ वस्तुओं से परे रहने की आज्ञा देंगे, जिन्हें परमेश्वर ने इसलिए सिरजा कि विश्वासी और सत्य के यह चाहने वाले उन्हें धन्यवाद के साथ खाएं, क्योंकि परमेश्वर की सिरजी हुई हर एक वस्तु अच्छी है और कोई वस्तु अस्वीकार करने योग्य नहीं, पर यह कि धन्यवाद के साथ खाई जाए। अब यहाँ पौलुस इसलिए लिखते हैं कि जो यह मानते थे कि अशुद्ध जानवर खाना पाप है, मेरे दोस्त, परमेश्वर का हर एक वचन सिखाता है कि यीशु को स्वीकार करने के बाद सब कुछ नया हो जाता है। इंसान पुराने मनुष्यत्व को भूल जाता है और यीशु में आकर नया हो जाता है, जैसा कि कुलुस्सियों तीन का नौ कहता है, उसमें न यूनानी रहा, न यहूदी, न खतना, न खतना रहित, न जंगली, न स्कूती, न दास और न स्वतंत्र, केवल मसीह सब कुछ और सब में है। तो दोस्तों, मेरे कहने का अर्थ ये है कि अगर मान लीजिए पुराने नियम में लोग खतना किया करते थे, तो अगर उसके आधार पर चला जाए तो नए नियम में भी खतना कराना जरूरी है। पुराने नियम में बहुत सारे ऐसे काम होते थे जो कि वही काम हम नए नियम में क्यों क्यों नहीं करते हैं, हमको वो भी तो करना चाहिए। आखिर यीशु के आने का मतलब क्या था? यीशु कहता है कि सब कुछ नया हो गया है, मतलब यीशु के आने के बाद सब कुछ बदल गया है। दोस्तों, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, हमारे देश में ही नहीं विदेशों में भी बहुत तरह के लोग हैं। क्या परमेश्वर का सुसमाचार उनके लिए नहीं? परमेश्वर का सुसमाचार तो सबके लिए है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, यानी किसी भी देश का हो, परमेश्वर का सुसमाचार सब जातियों के लिए है। मेरे भाई, कोई भी व्यक्ति खाने पीने से अशुद्ध नहीं होता है, वह अपने बुरे विचारों से अशुद्ध होता है, जैसा कि मरकुस सात का चौदह से तेईस कहता है। हम गलातियों तीन का अट्ठाईस पढ़ेंगे। अब न कोई यहूदी रहा, न कोई यूनानी, न कोई दास, न स्वतंत्र, न नर, न कोई नारी, क्योंकि तुम सब मसीह यीशु में एक हो। तो इन सब आयतों से क्या स्पष्ट होता है मेरे दोस्त?
अब आप सोच रहे होंगे, क्या इंसान सब कुछ खा सकता है, जैसे सांप, बिल्ली, अल्कोहल, ड्रग्स इत्यादि? जी नहीं। फर्स्ट कुरिन्थियों तीन का सोलह और सत्रह में बाइबल सिखाती है, यह शरीर परमेश्वर का मंदिर है और हमें वही चीज़ खाना और पीना चाहिए जो हमारे शरीर को नुकसान ना पहुंचाए। जाहिर सी बात है, यदि हम कुछ भी उल्टी सीधी वस्तु खाएंगे तो बीमार जरूर पड़ेंगे। तो हमें कुछ भी ऐसा नहीं खाना चाहिए जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक हो।
मेरे video यदि आप ध्यान से देखे होंगे तो आपको स्पष्ट हो गया होगा। फर्स्ट कुरिन्थियों दस का इकतीस कहता है, सो तुम खाओ चाहे पियो चाहे जो कुछ करो, सब कुछ परमेश्वर की महिमा के लिए करो। आप सबको प्रभु यीशु मसीह के नाम से जय मसीह की।